नमस्कार, तो Bihar Top पे सभी दर्शकों का स्वागत है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के तरफ से दसवीं की यानी कि मैट्रिक की परीक्षा 14 फरवरी से 22 फरवरी के बीच आयोजित की गई थी और ये 22 फरवरी को मैट्रिक का परीक्षा समाप्त हो गया। मैट्रिक की परीक्षा के समाप्ति के बाद अब जो छात्र हैं उनको इंतज़ार रहता है रिज़ल्ट का कि कब मैट्रिक का रिज़ल्ट जारी हो जाएगा और मैट्रिक के रिज़ल्ट के जारी होने के बाद तमाम जो विषय होते हैं उन विषयों में Student एडमिशन लेते हैं, कॉलेज में एडमिशन लेते हैं इंटरमीडिएट के लिए। तो ऐसे में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति उन छात्रों के भविष्य की चिंता करते हुए रिज़ल्ट के डेट का अनाउंसमेंट कर दिया है कि किस दिन जो मैट्रिक का रिज़ल्ट होता है वो जारी किया जाएगा, उसका अनाउंसमेंट हो गया है। पहले कॉपी का जो मूल्यांकन होता है वो किया जाएगा, उसके बाद आगामी मार्च से अप्रैल तक जो मैट्रिक का कॉपी है उसे जांच के उसके बाद रिज़ल्ट जो है वो जारी कर दिया जाएगा। हम आपको बताएं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि इंटर और मैट्रिक के मूल्यांकन की तैयारी अब शुरू हो गई है। इंटर का मूल्यांकन 14 फरवरी से 5 मार्च तक चलेगा, वहीं मैट्रिक का मूल्यांकन 1 से 12 मार्च तक होगा। हालांकि इस बीच होली का पर्व आने के कारण कुछ दिनों तक मैट्रिक का मूल्यांकन कार्य बंद रहेगा। इंटर के मूल्यांकन के लिए राज्य में बीस हज़ार चार सौ सत्ताईस प्रधान और सह परीक्षक लगाए गए हैं। दस हज़ार तीन सौ दो एम पी पी की नियुक्ति की गई है। बातचीत करें तो लगभग छियानवे लाख उत्तर पुस्तिकाओं की जांच होनी है। इसके लिए सत्ताईस हज़ार छः प्रधान और सह परीक्षक लगाए गए हैं। वहीं एक हज़ार ग्यारह हज़ार माफ़ कीजिएगा ग्यारह हज़ार सात सौ पचासी एम पी पी नियुक्ति की गई है। आपको बताएं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से इंटर की वार्षिक परीक्षा 2023 का रिजल्ट मार्च में घोषित किया जाएगा। वहीं मैट्रिक का रिजल्ट 31 मार्च तक या अप्रैल के पहले सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा। इसकी जानकारी बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने दिया। संवाददाता सम्मेलन की इसके दौरान उन्होंने ये बातें कही। इसके साथ ही साथ बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि कंप्यूटर पर अंकों की प्रविष्टि के बाद ही मिलान किया जाएगा। इसके लिए इंटर में एक हज़ार पाँच सौ निन्यानवे और मैट्रिक में दो हज़ार दो सौ छत्तीस मेकर की नियुक्ति की गई है। ये मेकर और चेकर अंकों का मिलान करेंगे। आपको बताया कि इंटर की परीक्षा 11 फरवरी से और मैट्रिक की परीक्षा 14 से 22 फरवरी तक आयोजित की गई थी। बोर्ड अध्यक्ष ने बताया कि इंटर मूल्यांकन के लिए राज्य भर में 123 और मैट्रिक मूल्यांकन को एक सौ बहत्तर मूल्यांकन केंद्र बनाया गया है। एमपीपी द्वारा मूल्यांकित उत्तर पुस्तिकाओं से अंकों की प्रविष्टि कंप्यूटर पर की जाएगी। इंटर में कुल उनसठ लाख चौवालीस हज़ार सात सौ सतहत्तर उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन किया जाना है। तो अब इंटरमीडिएट और जो मैट्रिकुलेशन के एग्ज़ाम के छात्र हैं वो अपने रिज़ल्ट के इंतज़ार में अब हैं, क्योंकि इन इंटर के छात्र जो हैं वो ग्रेजुएशन करने के लिए कॉलेजों में एडमिशन लेते हैं। समय रहते अगर उनका रिज़ल्ट आ जाए तो वो अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। वही हाल मैट्रिक का भी है कि इंटरमीडिएट के एडमिशन के लिए वो रिज़ल्ट का इंतज़ार करते हैं। तो ऐसे में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के बोर्ड अध्यक्ष आनंद कुमार ने जो बता दिया है कि कब रिज़ल्ट आएगा, तो इंतज़ार आप सब लोगों के साथ साथ हमें भी है। फिलहाल देखते हैं क्या कुछ हो सकता है। जो भी खबरें आएंगी वो लगातार हम आपको देते रहेंगे। आप जुड़े रहिए the Bihar top के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।